Hello everyone, welcome back to my channel. Friends, ये देखिए आज हम सीखेंगे ये बहुत ही सुंदर सा knitting पैटर्न। इस डिज़ाइन को आप किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं, लेडीज़ cardigan में, लेडीज़ jacket में, gents half sweater full sweater में, बच्चों के sweater में। इसे आप gents half sweater full sweater में भी अप्लाई कर सकते हैं और बेबी blanket में भी डाल सकते हैं। तो देखिए आगे की साइड से इस तरह से दिखता है और पीछे की साइड से ये इस तरह से दिखता है। तो इसको बनाने के लिए आपको जो Fande चाहिए होंगे वो तीन के मल्टीपल से होंगे, यानी कि तीन तीन के मल्टीपल से आपने इसके Fande लेते हुए जाना है और लास्ट में दो Fande स्टिच के लिए रखेंगे। और ये जो डिज़ाइन है ये बारह रॉ का डिज़ाइन है। तो इतना जो डिज़ाइन है वो छः रॉ में बनता है, फिर से ये छः रॉ में ये सीधी रॉ बनती है। तो ये टोटल बारह रॉ का डिज़ाइन है। तो चलिए फैन बनाते हैं। तो देखिए मैंने यहाँ पर चौदह Fande लिए हैं, बारह Fande इसके तीन के मल्टीपल से लिए हैं, दो Fande स्टिच के लिए लिए हैं और बेस देने के लिए नीचे से दो रॉ उल्टे फंदों के साथ निकाल ली है। तो चलिए बनाते हैं पहली रॉ सीधी साइड। एज स्लिप करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे। तीन Fande एक साथ लेंगे और बैक लूप से तीन फंदों से तीन Fande बनाएंगे। एक बार सीधा बुनेंगे, वन, थोड़ा सा इसको Fande को लूज़ ही रखना है, फिर जाई डालेंगे, टू, फिर से सीधा बुनेंगे, थ्री, ड्रॉप करेंगे। ये देखिए यहाँ पर हमने तीन फंदों से तीन Fande बनाए हैं। फिर से इस पैटर्न को ऐसे ही बार बार रिपीट करेंगे। तीन Fande एक साथ लेंगे और बैक लूप से तीन फंदों से तीन Fande बनाएंगे, सीधा बुनेंगे एक बार, वन, जाई डालेंगे, टू, फिर से सीधा बुनेंगे, थ्री, फिर से तीन Fande एक साथ लेंगे और बैक लूप से सीधा बुनेंगे, वन, जाई डालेंगे, टू, फिर से सीधा बुनेंगे, थ्री, एक बार और तीन Fande एक साथ ले लेंगे और बैक लूप से तीन फंदों से तीन Fande बनाएंगे, सीधा बुनेंगे, वन, जाई डालेंगे, टू, फिर से सीधा बुनेंगे, थ्री। ये देखिए यहाँ से यहाँ तक हमने चार पैटर्न कंप्लीट किए हैं। लास्ट में ए स्टिच है, ए स्टिच सीधा बना लेंगे। तो पहली रॉ कंप्लीट हो गई है, दूसरी रॉ है रॉन्ग साइड, सभी Fande उल्टे उल्टे बना लेंगे। दूसरी रॉ और इसकी सभी रॉन्ग साइड रॉज जो रहेंगी वो उल्टे फंदों के साथ ही बनाएंगे।
ए स्टिच उल्टा बना लेंगे। तीसरी रो है और सीधी साइड है। ए स्टिच स्लिप करेंगे, एक फंदा सीधा बुनेंगे। यहाँ से रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे। फिर से तीन फंदे लेंगे और बैक लूप से तीन फंदों से तीन फंदे बनाएंगे। एक बार सीधा बुनेंगे, वन जाई डालेंगे, टू फिर से सीधा बुनेंगे, थ्री। फिर से तीन फंदे लेंगे एक साथ, बैक लूप से तीन फंदों से तीन फंदे बनाएंगे, सीधा बुनेंगे, वन जाई डालेंगे, टू फिर से सीधा बुनेंगे, थ्री। एक बार और तीन फंदे लेंगे और बैक लूप से तीन फंदों से तीन फंदे बनाएंगे, सीधा बुनेंगे, वन जाई डालेंगे, टू सीधा बुनेंगे, थ्री। तो देखिए आगे के दो फंदे छोड़कर यहाँ तक हमारे तीन पैटर्न कंप्लीट हुए हैं। लास्ट में तीन फंदे हैं, दो फंदे सीधे, एक दो एस्टिच सीधा बना लेंगे। तीसरी रो कंप्लीट हो गई है। चौथी रो, इस रो में सभी फंदे फिर से उल्टे उल्टे बना लेंगे। पांचवी रो सीधी साइड, एस्टिच स्लिप करेंगे, फिर से इस रो को रो फर्स्ट की तरह पहली रो की तरह ही बुनेंगे। तीन फंदे एक साथ लेंगे और बैक लूप से तीन फंदों से तीन फंदे बनाएंगे, एक जाई डालेंगे, दो फिर से सीधा बुनेंगे, तीन। ये देखिए यहाँ पर हमने तीन फंदों से तीन फंदे बनाए। फिर से इस पैटर्न को रिपीट करेंगे, तीन फंदे एक साथ लेंगे, बैक लूप से तीन फंदों से तीन फंदे बनाएंगे, एक जाई डालेंगे, दो सीधा बुनेंगे, तीन। फिर से तीन फंदे लेंगे और बैक लूप से तीन फंदों से तीन फंदे बनाएंगे, सीधा बुनेंगे, वन जाई डालेंगे, टू फिर से सीधा बुनेंगे, थ्री। एक बार और तीन फंदे एक साथ लेंगे, बैक लूप से सीधा बुनेंगे, वन जाई डालेंगे, टू फिर से सीधा बुनेंगे, थ्री। तो ऐसे छोड़कर यहाँ तक हमारे चार पैटर्न कंप्लीट हुए हैं। लास्ट में ऐसे सीधा बुन लेंगे। पांचवी रो कंप्लीट हो गई है। छठी रो है रॉन्ग साइड, इस रो में सभी फंदे उल्टे उल्टे बना लेंगे। अब देखिए सातवीं रो है और सीधी साइड है। इस रो में सारे फंदे सीधे सीधे बुनेंगे।
आठवीं रो सभी Fande उल्टे उल्टे बना लेंगे। नौवीं रो फिर से सारे Fande सीधे सीधे बुनेंगे। दसवीं रो सारे Fande उल्टे उल्टे बना लेंगे। ग्यारहवीं रो फिर से सभी Fande सीधे सीधे बुनेंगे। बारहवीं रो सारे Fande उल्टे उल्टे बनाएंगे। तो देखिए बारहवीं रो कंप्लीट हो गई है और हमारा पैटर्न भी कंप्लीट हो गया है। फिर से हम इसे फर्स्ट रो से स्टार्ट करेंगे और ऐसे ही बार बार इसकी वन टू ट्वेल्व रो रिपीट करते जाएंगे और ये पैटर्न बनकर इस तरह से दिखने लगेगा। इसे आप किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं। तो फ्रेंड आप भी इसे बनाइए और अपने एक्सपीरियंस हमारे साथ शेयर कीजिए। तो मिलते हैं ऐसी ही और नई नई वीडियो के साथ। Till then bye bye friend.